Navgrah Stotra का पाठ करने से सभी इच्छाएं होती हैं पूरी, ग्रहों का मिलता है शुभ फल। महर्षि वेद व्यास द्वारा रचित नवग्रह स्तोत्र का पाठ करने से ग्रहों की पीड़ा से मुक्ति मिलती है। ये स्तोत्र दुस्वप्नों का नाश करता है और अतुलनीय ऐश्वर्य और आरोग्य की प्राप्ति कराता है। साथ ही कुंडली में ग्रहों की स्थिति मजबूत रहेगी और कई शुभ फल प्राप्त होंगे। नवग्रह शांति के मंत्र जपें। महर्षि वेदव्यास ने ग्रहों की पीड़ा से मुक्ति के लिए नवग्रह स्तोत्र की रचना की। भगवान वेदव्यास जी के मुख से प्रकट इस स्तुति को जो भी व्यक्ति एकाग्रचित होकर दिन अथवा रात में इसका पाठ करता है, उसके समस्त विघ्न शांत हो जाते हैं। नवग्रह स्तोत्र का पाठ करने से दुस्वप्नों का भी नाश होता है तथा पाठ करने वाले को अतुलनीय ऐश्वर्य एवं आरोग्य की प्राप्ति होती है। नवग्रह स्तोत्र का संपूर्ण पाठ करना चाहिए या फिर जिस ग्रह को प्रसन्न करना है, उस ग्रह का वंदन पृथक रूप से भी किया जा सकता है। नवग्रह शांति के उपाय। सूर्य के लिए जपाकुसुम संकाशा काश्यपेयम महाद्युतिम तमोरी सर्वपापाघ्न प्रणतोस्मि दिवाकरम। जपा अधौल के फूल की तरह जिनकी कांति है, कश्यप से जो उत्पन्न हुए हैं, अंधकार जिनका शत्रु है, जो सब पापों को नष्ट कर देते हैं, उन सूर्य भगवान को मैं प्रणाम करता हूँ। चंद्रमा के लिए दधिशंखतुषाराभ क्षीरोदार्णव संभवम नमामि शशिन सोम शंभोर्मुकुटभूषणम। दही, शंख अथवा हिम के समान जिनकी दीप्ति है, जिनकी उत्पत्ति क्षीर समुद्र से है, जो शिवजी के मुकुट पर अलंकार की तरह विराजमान रहते हैं, मैं उन चंद्रदेव को प्रणाम करता हूँ। मंगल के लिए धरणी गर्भ संभूत विद्युत कांति संप्रभम कुमार शक्ति हस्तम तम मंगलम प्रणमाम्यहम। पृथ्वी के उदर से जिनकी उत्पत्ति हुई है, विद्युत पुंज बिजली के समान जिनकी प्रभा है, जो हाथों में शक्ति धारण किए रहते हैं, उन मंगल देवता को मैं प्रणाम करता हूँ। बुध के लिए प्रियंगुकलिकाश्याम रूपिण प्रतिमा बुधम सौम्यम सौम्य गुणोपेतम तम बुध प्रणमाम्यहम। प्रियंगु की कली की तरह जिनका श्याम वर्ण है, जिनके रूप की कोई उपमा ही नहीं है, उन सौम्य और सौम्य गुणों से युक्त बुध देवता को मैं प्रणाम करता हूँ। बृहस्पति के लिए देवाना च ऋषीणा च गुरु कांचन सन्निभम बुद्धिभूत त्रिलोकेशम तम नमामि बृहस्पतिम। जो देवताओं और ऋषियों के गुरु हैं, कंचन के समान जिनकी प्रभा है, जो बुद्धि के अखंड भंडार और तीनों लोकों के प्रभु हैं, उन बृहस्पति देवता को मैं प्रणाम करता हूँ। शुक्र के लिए हिमकुंद मृणालाभ दैत्याना परमं गुरुम सर्वशास्त्र प्रवक्तार भार्गव प्रणमाम्यहम। बर्फ, कुंद अथवा मृणाल के समान जिनकी आभा है, जो दैत्यों के परम गुरु हैं, उन सब शास्त्रों के अद्वितीय वक्ता शुक्राचार्य जी को मैं प्रणाम करता हूँ।
शनि के लिए नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छायामार्तंड संभूतम नमामि शनैश्चरम। नीलंजन के समान जिनकी दीप्ति है, जो सूर्य भगवान के पुत्र तथा यमराज के बड़े भ्राता हैं, सूर्य की छाया से जिनकी उत्पत्ति हुई है, उन शनैश्चर देवता को मैं प्रणाम करता हूँ। राहु के लिए अर्धकायम महावीर्यम चंद्रादित्य विमर्दनम सिंहिका गर्भ संभूतम राहु प्रणमाम्यहम। जिनका केवल आधा शरीर है, जिनमें महान पराक्रम है, जो चंद्र और सूर्य को भी परास्त कर देते हैं, सिंहिका के गर्भ से जिनकी उत्पत्ति हुई है, उन राहु देवता को मैं प्रणाम करता हूँ। केतु के लिए पलाश पुष्प संकाश तारकाग्रह मस्तकम रौद्रम रौद्रात्मकम घोरतम केतु प्रणमाम्यहम। पलाश के फूल की तरह जिनकी लाल दीप्ति है, जो समस्त तारकाओं में श्रेष्ठ माने जाते हैं, जो स्वयं रौद्र रूप और रौद्रात्मक हैं, ऐसे घोर रूपधारी केतु देवता को मैं प्रणाम करता हूँ। इति व्यासमुखोद्गीतं यः पठेत् सुसमाहितः दिवा वा यदि वा रात्रौ विघ्न शांतिर्भविष्यति। व्यास जी के मुख से निकले हुए इस स्तोत्र का जो सावधानी पूर्वक दिन या रात्रि के समय पाठ करता है, उसकी सारी विघ्न बाधाएं शांत हो जाती हैं। नरनारी नृपाणा च भवेद् दुःस्वप्ननाशनम् ऐश्वर्यं तुलं तेषामारोग्यं पुष्टिवर्धनम्। संसार के साधारण स्त्री, पुरुष और राजाओं के भी दुस्वप्नजन्य दोष दूर हो जाते हैं। इसका पाठ करने वालों को अतुलनीय ऐश्वर्य तथा आरोग्य प्राप्त होता है और पुष्टि की वृद्धि होती है। ग्रहनक्षत्रजाः पीड़ास्तस्क्राग्निसमुद्भवा ताः सर्वाः प्रशमयान्ति व्यासो ब्रूते न संशय। किसी भी ग्रह, नक्षत्र, चोर तथा अग्नि से जायमान पीड़ाएं शांत हो जाती हैं, इस प्रकार स्वयं ऋषि व्यास जी कहते हैं। इसलिए इसमें कोई संशय नहीं करना चाहिए। इति श्रीवेदव्यासविरचितमादित्यादिनवग्रहस्तोत्रं संपूर्णम्।